अगर साथे को जी कोई ग्रूप है और ओधा ओडर फाइनाइट है तो एक्स्पोनेंट क्या होएगा उस सेट दी मैक्सिंमम वैल्यू नूँ एक्सपोनेंट डूंट अफ जी कमाँगे ठीक जी फॉर गईवार फार्गश्घ अगर मैं स्थ्री लेनाँ शॉड This is S3, एद विच, I cycle हो गया, 1, 2, 2, 3, 1, 3, this, this, 1, 2, 3, 1, 3, 2, ठीक है जी, एद छे element हो गया, अगर मैं हर एक element दा order चेक करा लगा, एद आदर एक है, एद आदå दो है, एद आदर वी दो है, ए दा आदर वी दो है, एद आदर तेन हैं, एदा आदर तेन है, ठीक है जी, तो साथ कोल सेट की बन गया, एक, दो, ते तेन, उन इनना चो सब तो मैक्सिम वैल्यू की लए ये, वो किनी ये, तेन दे बराबर, तो तेन की हो गया, एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट ओफ ए ग्रुप एस थ्री, क्लियर, तो प्रैक्टिकली असी एननों देख सकते हैं, की एक्सपोनेंट क्या होंदा, तो एक्सपोनेंट ओफ एस थ्री साथ कोल एदे फांदे बराबर आगया, Now, ugly theorem that is related to exponent, so this theorem is, order of, statement is, order of, any element, any element, order of, any element, of a, finite, abelian group, abelian group, so त्यान रखना, abelian group चेहे condition true हुआ, So, abelian group, finite, abelian group, divide the, divide the exponent of a group, divide the exponent of a group, divide the exponent of a group G, does the result hold for, does the result hold for, non abelian group, non abelian group, group justify, So, यह result non abelian लईता, hold नहीं हुंता, यह सी, already example, check कर चुके है, S3 दी, exponent S3 दा सी तिन, तो दो नो divide नहीं करता, चीक है, और S3 के दा दा, non abelian group है, Now, order of any element of a finite abelian group, सादे कोल, जेड़ा है, ओ, divide करता, पर यह सिरफ केड़े केश चा, JG सादे कोल, finite, और major property किया, abelian group है, है, और याद रखना, otherwise, this theorem is not applicable, so, this is for abelian group, मालो सादे कोल, न है, exponent of G, exponent of G, ठीक है जे, एदा मतला, what is this, it is a maximum of order of X, such that X belongs to G, simple definition use करती, कि N की हो गया, exponent तो की होया, order of, maximum value of order of X of this values, मेरा purpose की है, मेरा purpose है, कि जे maximum value हो आ, तो A, जेड़ा सादे कोल N है, किसे ना किसे element दा order ता जरूर होएगा, O, लेले आ सी, order of A, जारी order of A, which is equal to N, तो कोई भी element, अगर मैं जीचो लमा, वो इन्नों डवाइड करदा होना चाहिदा है, So, what we claim that, we claim that, order of B, डवाइड order of A, for every B belongs to G, that is my claim, क्योंकि A element जेड़ा, उसादे कोल, इस वैल्यूस नों जेड़ा साथिस्फाई करता, असी यहनूं कंट्राडिक्शनल प्रूव करांगे, if possible, we claim order of B, does not divide this values, असी कन्या, suppose, मन लो, कोई ऐसा element है, जेड लिए एक कंडिशन सैटिस्फाई नहीं हो रही, मन लो, order of B, A, Z है, order of A नों divide नहीं कर रहे है, for some, B belongs to G, ठीक है, इत्याप आप एक्स यूज कर लिए, ठीक है, एक्स यूज कर लिए, और एक element सी ले लिए, जेड़ा एन्नों divide नहीं कर रहे है, जे divide नहीं कर रहे है, ता साथ कोल की होएगा, जयनि, order of B, order of A नों divide नहीं कर रहे है, जे नहीं कर रहे है, तक की होएगा, there is some prime, some prime P लालेगे, so there is some prime P, such that order of B is equal to P the power alpha into R, R is some integer और P R the GCD 1 है ठीक है जी और दूजे पासे order of A असी ले लिये P the power beta into S ठीक है and beta Z है A साथ को less than alpha आ गया this values आगे if possible तो कोई न कोई prime number होएगा P जेड़ा साथे को असी नूँ इस form दे विच express कर सकते क्यों अच्छा divide अगर कार रहा order of A नूँ नहीं कार रहा तो जाने की beta बड़ा होएगा मतलब एदी power जाने की एदी तो बीटा जेड़ा अगर order of B इनू divide नहीं कार रहा so naturally जेड़ी एदी power है बीट एदी power ओ साथे कोल less हो जाएगी this is less हो जाएगी अगर divide कार रहा तो साथे कोल जेड़ा order of B है order of B है एदी power किनी alpha यह होदे तो बड़ी होगी जानी आँ नमबर एदे तो बड़ा हो गया ठीक है जाएगी this values एज साथे कोल इस तरह दी values आगी अगर इनू practically देखना होए तो तुसी देख साथे हैं जदा हुन दो दी power चार है और एदो दी power तिन नू ड़ाइड नहीं करता तो एधे जड़ी पी दी power है वो एदे नालो लेस आगई जैनी order of A order of A ते power किनी बीटा तो बीटा एदे तो लेस आगई क्योंकि ड़ाइड नहीं कर रहा है जै ड़ाइड कर रहा है हंदा तो एध पावर वद जाने सी समझा गया नाओ दिस वैल्यू ता असी एक ऐसा प्राइम लब सक देया जैड़ा इस condition नू सैटिस्वाइ करे सो सानु पता order of B raised to power R ये दी डेफिनेशन हुन दी order of B बटा GCD of order of B, R this value substitute कर दिये so substitute किता order of B किन P the power alpha R और नीचे आगया GCD P alpha R, R तो GCD आजया साधे को र so this value will become P raised to power alpha so साधे को र सिंप्लिफाइ किता simplify किता थे this value आगय P raised to power alpha R over R so this value is P raised to power alpha right so this is order of B raised to power R दुझे पासे order of A सनु की दित्त P the power beta S इत्या आपा बी दिपावर R लाई तुझे पासे असी आ लाई so this means A raised to power order of A raised to power P beta which is equal to order of A order of A into P beta so what it means it is P raised to power beta into this is a order of A S over P raised to power beta S comma S so this will become a P raised to power beta S comma निकल जाएगा तो sorry P raised to power beta इत्या भी P raised to power beta है तो P raised to power beta over P raised to power beta this value is equal to S इत्या सादकूल S एदी values आगई तो एक element सादकूल आगया एक element सादकूल आगया और दोना दा product चलो कार के देख लेने है so एदा ना राख लिये एदा ना सी राख लिये एदा ना दी राख लिये so let C is equal to A the power P beta or D is equal to B the power R so सादकूल C into D C into D एदी values आगय A P beta B the power R this values A the power P beta and this values B the power R so एनू आसो सी D C दे बराभर भी लेक साद है C D तो D C are equal order of C comma order of D G C D वी सादकूल 1 हो गया क्योंकि एदा order तो दा order आपस चो को प्राइम ता order of C D नू किदे बराभर लेक साद देया order of C into order of D ठीक, what is order of C? this is order of C the value किनी आगे सादकूल S और दूजे दी आगे P alpha this values S into P alpha so this is always greater than S P beta S P beta क्यों alpha सानू बीते तो बड़ा दिता होया this value is always greater than S P beta so what is S P beta so this is order of A जैद कि A A सादकूल किसी exponent तो इस तो वड़ा तो किसे element दा order हो नहीं सकता maximum values तो सादकूल किया गया A ओदे तो बड़ा हो गया so which is contradiction which disturb disturb the maximality maximality which disturb the maximality of exponent so which is not possible if it is not possible then which is a contradiction if it is a contradiction then our supposition is wrong if our supposition is wrong then in that case any element order of X divide order of A so it divide the exponent it divide the exponent of the so every element of G so every element of G divide the exponent of the G this result is not true for a non-abelian group so it is true for a abelian group how it is not true for a non-abelian group for example if I take a G S3 group right so what is this it is a non-abelian group non-abelian group non-abelian group so we already discussed that now what is its exponent now what is its exponent so its exponent is equal to 3 but it has a element of order 2 now order of 1 2 element which is 2 which does not divide 3 so it means this result is not true for a non-abelian group